नमस्कार, गुड इवनिंग, सभी खड़े होंगे एक बार, ओम शान्ति, सभी हाथ ऐसे करिए, मुसल्मान करते हैं ऐसे, यह संकल्प करिए कि परमात्मा की शक्ति आपको प्राप्त हो रही है, एक उनिवर्सल शक्ति आपके हाथों में आ रही है, सत्मुष हाथ में वो फिलिंग हो रही है कि परमात्मा की शक्ति आ रही है, हाथ को ऐसे रखिए, तो दिमाग ठंडा हो जाएगा, हाथ को काईए चेहरे पे लगाईए चेहरा भी लाल हो जाएगा तो आप लोग भी ब्रमा कुमारी बहने कहती है कि कपड़े सफेद जेब है खाली फिर भी चेहरे पे है रुखानी लाली और बन रहे हैं हम विश्व के माली तो ऐसा आप सब भी कहने लगेंगे अच्छा तो emotional intelligence की जो बाते हम चर्चा करने जा रहे हैं आप भी उसमें जितना हो सके participate होने की कोशिश करने कल भी मैंने आपको कहा था कि जितना आप ज़्यादा involved होंगे कुछ बोलिये भी participate भी होईये तो ज़्यादा से ज़्यादा है वो इससे ले सकेंगे आज से 108 साल पहले ninja immunal जो एक बहुती बुद्धिशाली व्यक्ति था हम intelligence की बात कर रहे हैं उसकी बुद्धी बहुत तेज थी वो बहुत अच्छा चित्रकार था आसपास में लोग भी उसे जानते थे एक दिन वह करीब में दुकान में कुछ खरीदारी करने के लिए गया खरीदारी करने के बाद उसने 20 डॉलर है वह दुकानदार को दिये और दुकानदार जो दुसरे बचे हुए पैसे है उसको देने लगा तो जब पैसे देने लगा तो उसने देखा कि उस नोट से अंगूठे में कलर निकलाया पहले तो उसे डाउट नहीं हुआ क्योंकि मिस्टर निंजर बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति था लेकिन उसके चले जाने के बाद सोचा कि सायथ ये जाली नोट तो नहीं है इससे कलर निकलाया जब पुलिस को भी बुलाया गया तो पुलिस में भी मदबेद हुआ कि यह सायथ सची नोट है लेकिन फिर भी उस नोट से कलर निकलाया था इसलिए जब पुलिस ने उसके घर की तलाशी ली तो मिस्टर निंजर रंगे हाथ पकड़ा गया वो आर्टिस्ट की तरह 20 डॉलर है वो चित्रकार से चित्र बनाता था और उन दिनों 20 डॉलर बहुत ज़्यादा पैसे होते थे जब वो पकड़ा गया तब उसके कमरे से दुसरे भी 3 चित्र मिले जो उसने बनाए थे और जब उसका उक्षन किया गया तो आपको जानके आश्चर यह होगा कि एक एक चित्र के 500 डॉलर मिले और आश्चर यह की बात है कि मिस्टर निंजर को वो एक पोट्रेट बनाने में जितना समय लगता था उतना ही समय उसे वो 20 डॉलर की जाली नोट बनाने में भी लगता था तो इससे क्या प्रश्ण होता है क्या प्रश्ण होता है कोई नहीं क्या होता है कि वो क्यों ऐसे जाली नोट बनाता था चित्र बना के 500 डॉलर में क्यों नहीं बेचता था साइथ उसका कारण है कि उससे वो चित्रों को बेचने की महनत नहीं होती थी 20 डॉलर बना के कोई दुकांदार को दे देना उसके लिए बड़ा सरल काम था और आज का जो हमारा विशय है कि वो emotionally intelligent नहीं था तो emotional intelligence में जिस व्यक्ति की intelligence अच्छी नहीं है वह क्या सोचता है कि मैं निराश हूँ क्योंकि मेरा सब कुछ खो गया कहीं लोग कहते हैं कहीं आत्महत्या भी करते हैं कि मेरा सब कुछ चला गया इसलिए मैं निराश हूँ अमीता बच्चन जब कौन बनेगा करोड़ पती से फिर से फिल्म इंडस्ट्री में आए तब उन्होंने एक बार कहा कि मैं सफल हुआ क्योंकि मेरा सब कुछ खो गया था तो ये दोनों के बीच में देखिए कितना बड़ा फर्क है और यही बात है कि जो हमें इमोशनली इंटेलिजेंट बनाती है इमोशनल इंटेलिजेंट में कहीं बार व्यक्ति की हो सकता है कि आईक्यू काम है चाल्स स्वैब कि जो बहुत बड़ी स्टील की कंपनी में मैनेजर थे और कहीं वर्षों पहले उन्हें पांच लाख डॉलर का पगार मिलता था लोग कहते थे कि आप बहुत बुद्धिशाली है क्या तुरुने कहा नहीं मैं जاदा बुद्धिशाली नहीं हूँ परन्तु मेरे में सिर्फ एक ही बात है कि मैं लोगों में इंथूजयाजम भर सकता हूं मैं लोगों में इतना इंथूजयाजम क्रियेट करता हूं कि जिसके कारण आज लोग एक संगठन के रूप में काम करते हैं और मुझे इतना जादा पगार मिल रहा है वास्तों में आप क्या कहते हैं वह महत्वपूर्ण नहीं है परंतु लोगों के साथ जब वहवार करते हैं तब आप कैसे वहवार करते हैं वह बहुत ही महत्वपूर्ण है एक बार एक कवी सबेरे सबेरे प रख करके उन्हें कहा दोस्त, आज मेरे पास पैसे नहीं है, मैं बटवा ले करके नहीं आया, तो जैसे उन्होंने ये कहा, उसकी आखों से आशू आने लगे, तो कभी ने कहा, तुझे दूख हो रहा है, चल मैं वापस जाके ले आता हूं, तुझे पैसे देता हूं, तो उस तुम पहले व्यक्ति हो जिसने मुझे दोस्त कहा और आपने जब मुझे दोस्त कहा तब मुझे लगा कि किसी ने मुझे पचास हजार रुपिय दे दिये हो और मेरा जीवन धंटिया हो गया तो कैसे हम लोगों के साथ वहवार करते हैं वह बहुत ही महत्वपुर्णा बात है और आवश्चक्ता है कि परिस्थिती से हम दूर नहीं भागे परन्तु उसे चुनाथी के रूप में स्विकार करें इमोशनली जो इंटेलिजेंट व्यक्ति है वह परिस्थिती को चुनाथी के रूप में स्विकार करता है उसका एक स्लोगन होता है पहले मैं बताता हूँ फिर आप रिपीट करेंगे इंपोर्टन्ट है याद रखना पहले मैं सुन लो पूरा फिर हम सब रिपीट करेंगे क्योंकि यह जरूरी है कि एक स्लोगन भी आप सीख के यहां से जाओ तो जीवन में सफल हो जाएंगे इमोशनली इंटेलिजेंट व्यक्ति का क्या स्लोगन होता है फेक दो हमारी जिन्दगी को आग में आग को भी बदल देंगे हम बाग में सर करेंगे आखिर सब मोर चे कि आने दो मौत को भी सामने रिपीट करेंगे कई मुझे कहते हैं कि आप हमको बच्चे की तरह सिखा रहे हो पर अगर सचमुच कुछ सिखना है तो बच्चा बनना पड़ेगा अच्छा हां तो रिपीट करेंगे ना फेक दो हमारी जिन्दगी को आग में अभी बच्चे नहीं बने आप लो आग को भी बदल देंगे हम बाग में सर करेंगे आखिर सब मोर चे कि आने दो मौत को भी सामने पक्का अच्छा यह emotional intelligence शब्द कैसे आया emotional intelligence जो है वो हमें एक तो भी अपने आप के बारे में awareness लाती है कि जितना हमारी awareness अच्छी होगी उतना ही हम ज़्यादा सफल हो सकेंगे और यह शब्द कैसे आया इस विशय में चर्चा भी करने लगे और emotional intelligence मतलब क्या Mr. W. Clovin Williams वो एक tank के accident में अंधे हो गए फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी अंधे होने के बावजूद भी वो एक पादरी बने और जब वो एक सफल पादरी बले तब उन्होंने कहा कि यह जो blindness है वो मेरे जीवन में वर्दान बन गई है क्यों? क्योंकि अभी मैं blind हूँ तो लोगों की बाहिय बातों को नहीं देखूंगा बाहिय चीजों को देख करके निरने नहीं करूंगा परन्तु मैं आंतरिक बातों पर ध्यान दूंगा बाहर से व्यक्ति कैसा भी हो फिर भी मैं सब के साथ एक जैसा विहवार करूंगा तो यह है emotional intelligence एक जरो था कहीं कमजोर सा पड़ा हवा ने उसे उडाया तो तूफान बन गया एक नन्हे से बीज को गर्मी ने तोड डाला वरुक्ष यू चढ़ा आस्मान में डर्नाना जमाने को जिसे भी रोका जमाने ने जिसे भी रोका वो बड़े ते बड़ा इंसान बन कया इसलिए समश्याई आये तो भी डर्नाने क्योंकि समश्याई वास्तव में हमें आगे बढ़ाती है समश्याई हमें बहुत कुछ सिखाती भी है और हमें emotional intelligence व्यक्ती वो अपने feelings के साथ aware होता है कि इस वक्त मुझे क्या feelings हो रही है हाँ आप सब aware हो कि नहीं हो एक सिक्षक ने विद्यार्थियों को पूछा कि सत्य और ब्रह्म में क्या फर्क है तो एक विद्यार्थी खड़ा हुआ का सर आप बोल रहें वा सत्य है पर आप समझते हूं कि हम सुन रहे तो आपका भर्हम है मेरा भर्हम तो नहीं न कि आप लोग सुन रहे तो इल्कुल ध्यान से सुन और जागरत हो जाओ हर बात के लिए जितना आप जागरत होंगे आपको अच्छा अनुभर हो सकेगा जागरत कैसे होना चाहिए सिखना है कि नहीं सिखना है एक बार खड़े हो जाएंगे सब हाथ को ऐसे करिए हाथ को अब हाथ में क्या हो रहा है आवाज नहीं देखो जितना silence होगा आप अच्छी तरह से कर सकेगे feeling हो रही है अभी हाथ को दीरे-दीरे हलाई है feel करो दीरे-दीरे एकदम दीरे-दीरे हिलाई है और क्या moment हो रही है उंगलियों में आपको क्या feel हो रहा है हाथ उपर जाता है तो क्या feel हो रहा है joints में क्या feeling हो रही है बिलकुल उसे हाँ देखो बहन पिछे कर रहा है, फरिष्टे की तरह करो बहुत अच्छा, आओ पैर भी होला हुपř, फील करिये। सच्मुच करिये, करिये, और फास्ट करिये, लेकिन फिलिंग चालू रहे हां, फास्ट कर लेकिन फिलिंग, फिल करो, फिल करो हाँ दान्स करो, फिल करो लिप्किन, करो, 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 इम फिल करो, हसो नहीं, हाँ, फिलिंग हो डी चाहिए, जेचे भी दान्स करना है, करो, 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 करीये, करीये, आक्लो नहीं कर रहे, आधी रहा हो, ताली बले नहीं बजाओ लेकिन डांस करो तेरे बर्ण हमेशा सब भी नहीं करते, बहुत लोग फड़े इस्था पंजवा मैं बारेन, आईया बला छुले लालेन पंजवा मैं बारेन, आईया बला छुले लालेन सिंदरिना, सेवन नात की शाबात कलंदर तमादम मस्क कलंदर अली तम्दे अल्दर, तमादम मस्क कलंदर अली तम पहता नंदर, नाली मरी लो तो के लाइटी है ओम शान्ती फिल किया है? सिर्फ डांस करना नहीं था इसका लक्ष यह था कि जो भी कर रहे हो, उसको फिल करी हाँ चल रहे हैं तो भी कहते हैं कि सजग हो जाओ कि क्या हो रहा है, एक पैर उठा रहा हूं फिर दुसरा पैर उठा रहा हूं खाना खा रहे हो, सजग हो जाओ कि क्या फिलिंग हो रही है जितनी आपकी awareness से वो बढ़ेगी उतना ही आप emotionally intelligence भी होंगे और nursing का अर्थ क्या है? आप अलग-अलग definition देंगे परन्तु मैं कहता हूं कि nursing का अर्थ है लोगों को मिलना nurse मतलब patient के bigger काम कर सकते हो nurse मतलब patient और सिर्फ आपने जो nursing skill सिखे वो important नहीं है परन्तु patient के साथ कैसे वहवार करना वह बहुत-बहुत महत्वपुर्ण उसको हमें अच्छी तरस से सीखना चाहिए एक बार नायर हॉस्पिटल में वहां pediatric department में एक nurse थी तो बच्चों के बदले उनके जो माबाप थे वहांके बड़ा तंग करते थे तो जब माबाप तंग करते थे तो कहीं nurse है वो तो उन पर घुसा करती थी कि shut up बार जाके बैटो या अंदर नहीं आओ लेकिन एक बहुत emotionally intelligent nurse थी हमने कई बार देखा कि जब माबाप या दुसरे बहुत लोग आके तंग करते थे तो कुछ बोलने के बदले वो सर पकड़के बैट जाती थी तो सबको मालूम पड़ जाता था कि हम लोग disturb करें लोग आप अपने आप चुक्चाप दूर हो जाते थे तो ऐसे लोगों से वहवार कैसे करना बहुत इंपॉर्टन और एक नर्स थी आप जानते हैं पीडियाटरिक डिपार्टमेंट में कहीं हम खिलोने रखते हैं परन्त उसने क्या किया बच्चे रोते थे बीच बीच में एक बच्चा रोता था तो सारे रोने लगते थे तो क्या करती थी कि उसने एक खिलोना लाया था कि जो म्यूजिक भी बज़ता था तो जब भी कोई बच्चा रोता था उसका म्यूजिक स्टार्ट करके बच्चे के पास चली जाती थी बच्चा शान्त हो जाता है, तो ऐसे हम किस प्रकार लोगों के साथ वहवार करते हैं, वो बहुत ही महत्वपुर्णा बात है, और इसमें आप creative भी बन सकते हैं, यह नहीं सोचो कि हम तो government hospital में job करते हैं, उसमें सब बाते कहां मिलने वाली है, लेकिन थोड़ा सा आप अपनी patients आते हैं, जिस प्रकार के भी patients आते हैं, कैसे हम उनसे deal करें, उसकी कोई अगर नहीं युक्ति आप ढून निकालेंगे, तो बहुत अच्छे फाइल करें, आपकी अगर IQ अच्छी है, अगर आपकी बुद्धी अच्छी है, तो आपको अच्छा job मिल जाएगा, परन्तु, प्रमोशन तब ही मिलेगा, अगर आप emotionally भी intelligent हैं, आज कहीं लोग है, कि जिनको college में बहुत अच्छे percentage मिले हैं, परन्तु अगर 25 साल के बाद देखो तो वहां के वहां है, कोई ज्यादा promotions नहीं मिले, क्यों? क्योंकि उनकी IQ अच्छी थी, परन्तु EQ, जो emotional intelligence है, तो उनकी emotional intelligence है, वह अच्छी नहीं थी, कि जिसके कारण उन्हें promotion नहीं मिला, और इससे भी आगे, सहत अभी तो संभव नहीं है, दुबार आप आएंगे तो मैं आपको बताऊंगा, कि EQ से भी ज्यादा महत्वपूर्णा है, spiritual intelligence, इसको SQ कहते हैं, क् कि जब आपकी SQ अच्छी होगी, तो ही सच्मुच आप जो satisfaction का अनुभव करना चाहिए, उस satisfaction का अनुभव कर सकेंगे, और कहते हैं, कि emotional intelligence वो आपको एक motivation और empathy देती है, सबसे बड़ी बात है motivation की, आप में से साथ कुछ लोगों को ही पता होगा, कि Mother Teresa को Nobel Prize क्यों मिला, जब वो उन्होंने एक nuns के रूप में सपत ली, तब वो एक school की headmaster बन गई, परन्तु से prayer में यह प्रेणा मिली, कि तुम्हारा जीवन गरीबों की सेवा के लिए है, और जब उसने वहां के bishop को भी कहा, कि मुझे ये परमात्मा का संदेश है, कि मैं गरीबों की सेवा करूँ, तो यह जवाब मिला कि नहीं आप नहीं कर सकते, यहां तक परिस्थिती आई, कि उनको वह जो टाइटल था, spiritual टाइटल छोड़ देना पड़ेगा, अगर उसे गरीबों की सेवा करने हो, तो वह भी अंदर से प्रेर्णा इतनी जबर्जस्त थी, कि उन्होंने का ठीक है, बले वह भी मैं छोड़ दूंगी, भल ऐसा नहीं करना पड़ा, क्योंकि एक बिशप ने उन्हें मदद की, उनका कारी आगे बढ़ाने के लिए, परंतु कहने का भाव है, कि अंदर में इतनी जबर्जस्त प्रेर्णा थी, कि मुझे गरीबों के लिए कुछ करना है, और जब उन्होंने कलकत्ता में शुरुवात की, बच्चों को पढ़ाने की, तो ब्लेक बॉर्ड भी नहीं था, वह रेत में लिख करके बच्चों को प मोटिवेशन से भी बड़ी बात है, इंस्पिरेशन, क्योंकि मोटिवेशन तो कम भी हो सकता है, कि अभी आप यहाँ पर आये हैं, आपको मोटिवेशन हुआ कि हम योग करे, परंतु वापस अपने शहर में जाएंगे, पांच दिन के बाद भूल जाएंगे, परंतु इंस इंस्पिरेशन आगे, फिर उस क्षेत्र में आपको आगे बढ़ते ही जाना है, तो आप भी यह लक्षा रखना कि यहाँ से सचमुझ इंस्पायर हो करके जाओ, और एमोशनल इंटेलिजेंस हमें अपनी फिलिंग्स के बारे में भी अंडर्स्टेंड कराता है, हमारी फिल इंटेलिंग्स के बारे में भी अवेरनेस लाता है, जब ब्रह्मा कुमारी इश्वरे विश्वविद्याले की स्थापना हुई, तब ब्रह्मा बाबा जो करीब साट साल के थे, और मम्मा सिर्फ तब सोला वर्ष की थी, और और भी छोटी-छोटी बहने जैसे आपने सुन का की नजर देख करके आया, क्योंकि बहुत सारी कन्याई रहती थी, तो बाबा को कहीं प्रशन पूछे, तो ब्रह्मा बाबा ने कहा कि देखो, ए लोग तो आध्यात्मिक पुरुशार्थ करने के लिए आई है, मैं तो उन्हें कुछ नहीं देता हूँ, मैं तो उन्हें अ और दादी ब्रिजेंद्रा, दोनों छोटे थे, वो दोनों सुन रहे थे, और उन्होंने कुछ गहने भी पहने थे, थोड़े-थोड़े ही होंगे, परंतु तब जैसे ही बाबा की ये बात सुनी, तो दोनों ने आपस में बात की, कि देखो बाबा तो उनको क्या बता रहे लेकिन हमने तो गहने पहने है, तो क्या करना चाहिए, उन्होंने कहा हम गहने उतार देते हैं, तुरत इतनी छोटी आयू में, 16 साल के थे, फिर भी उन्होंने गहने उतार दी, this is emotional intelligence, त्याग की बात नहीं है, it's a feeling of others, कि भी बाबा ने ये कहा है, कि ये लोग तो इतना आदगी से अपना जीवन है, वव्यतीत करना चाहिए, और emotional intelligence के लिए, दिमाग और दिल, दोनों अच्छे होने चाहिए, आज कईयों का दिमाग अच्छा है, परन्तु दिल अच्छा नहीं है, कई वर्ष पहले, Seattle में, एक Paralympics हुई, कि जो लोग physically disabled थे, उनकी Olympics हुई, तो उसमें आठ बच्चे हैं, वह running race में final में आए, और जब 400 meters की running race हुई, तो थोड़ा ही आगे बढ़े, तो एक बच्चा ही वह गिर गया, तो उसके आगे जो लड़की दोड रही थी, वह थोड़ा पीछे आई, उसको का नहीं उठो उठो तुम उठो कोशिष करो लेकिन वह बहुत निराश था, फिर भी उसने का नहीं नहीं हिम्मत करो उठो दोड़ो लेकिन फिर भी वो निराश था इतनी देर में तो और भी जो 6 बच्चे आगे दोड रहे थे उन्होंने भी पीछे देख लिया और सारे के सारे पीछे आये और उस बच्चे को उठाया और सभी ने हाथ में हाथ पकड़ करके वह लोग दोड़े और फिनिसिंग लाइन पर साथ में पहुँचे और जब यह दरश्य देखा तो वहाँ पर 5000 लोग खड़े थे सभी लोग खड़े हो गए और इन बच्चों को standing ovation दिया और दुसरे दिन अखबार में news छपे की history has been created की आठ लोगों को साथ में gold medal मिला दुसरी बात छपी की we call them mentally retarded are they mentally retarded or spiritually advanced so this is a team work की जब इस प्रकार की एक feeling हो की रिदय भी हमारा अच्छा हो की जब हमारा रिदय अच्छा हो तो बहुत कुछ कर सकते और अगर दिल को अच्छा बनाना हो तो क्या करो दिल खुदा को दे दो तो automatic आपका दिल है वो अच्छा हो जाएगा आप यहां आईए आईए भाई को भेज़ दो आईए आईए भाई यहां आओ उपर आओ stage पे आप आप अच्छा चलो उनके पीछे वाले आजाओ अब भुआ उपर आओ stage पे अढरो नी आईए आईए एस एस हाँ एस मेरे partner है ऐसे आप भी एक एक partner ढूँन डो हाँ एक partner ढूँन लो हाँ सब के पास पातनर है हाँ male male female female maybe हाँ एक एक partner चाहिए हाँ हाँ सब के बास एक-एक partner है हाँ सब ख़डे हो जाओ, हाहा, अभी देख ऐसे खडए हो जाओ, पार्टनर के सामने, चहरा सामने ले के खड़े हो जाओ, जल्दी जल्दी नहीं तो देरी होगी, हां, ओम शान्ती, देखो कुछ करना है, बोलो नहीं, बोलेंगे तो नहीं होगा, शान्ती से अभी बहुत शान्ती रखेंगे तो इसमें समझ अभी डांस नहीं करना है आदेखो अभी अपने पार्टनर का चहरा बहुत सिरियस होके देखो अपने चहरे को एद्दम सिरियस बना दो सिरियस बना के अपने पार्टनर का चहरा देखो देखा सत्मुच करो करो देखो चहरा serious चबना के देखो ओम शान्ती बोलो नहीं देखा अच्छा भी मुस्कूर आओ मुस्कूर आके अपने पार्टनर का चहरा देखो देखो देखा कुछ फरक लगा बहुत फरक लगा देखो बातावर्ण भी कितना अच्छा हो गया तो मुस्कूर आने से बहुत बड़ी प्राप्ती होती है दिल भी आप दूसरों को दे सकते हुआ बैठिए आजी ओम शान्ती आवाज कम करेंगे तो मैं जल्दी पूरा करूंगा बले enjoy जरूर करना है मैंने आपको कहा भी ताकि सिर्फ lecture नहीं देना है क्योंकि lecture की बात तो आप भूल जाएंगे कुछ action की होगी तो आपको याद रहेगी तो जो दादी रिदय मुहिनी जी ने भी कहा कि सदेव मुस्कूराते रहो और मुस्कूराएंगे तो आप अपना दिल भी है औरों को दे सकेंगे और बहुत बड़ी प्राप्ति होगी कहते हैं कि फानुस बनकर जिसकी हिफाज़त हवा करे वर्षमा क्या बुझेगी जिसे रोशन खुदा करे तो यह सोचो कि खुदा ही मुझे रोशन कर दे यहाँ पर जो आप आए हैं हम परमात्मा से शक्ति प्राप्त करके सचमुच आत्मा को इतना रोशन कर दे कि वह शमा को कोई नहीं भुझा सकता है और इमोशन का अर्थ है एनर्जी इन मोशन इप्लस मोशन तो सचमुच इमोशन में बहुत बड़ी शक्ति है एक 24 साल की महिला को कैंसर हो गया और डॉक्टर ने कहा कि आप 6 महिने से जादा नहीं जीएंगे और सचमुच वह भी मरना चाहती थी दिन गिनती थी कि 6 महिने से जादा तो नहीं जीएंगे लेकिन अचानक एक्सिडन्ट में उसके पती की मृत्य हो गए और एक साल के बच्चे को वह छोड़ करके गया और एक छोटी सी दुकान थी सिर्फ वह सचमुच इतनी निराश हो गई थी मरना ही चाहती थी पती के मृत्यू के बाद तो वह और जल्दी मरना चाहती थी लेकिन एक दिन उसने उस छोटे से बच्चे को देख लिए और उसे हिये लगा कि अब इस बच्चे के लिए तो जीना है जब तक यह बच्चा बड़ा न हो जाए और कमाने नहीं लगे मुझे जीना है उसके कहीं ऑपरेशन हुए बीच बीच में लॉक्टर उसको कहते थी कि बहन अभी तुम 3-4 साल मेने से जादा नहीं जीओंगी कैंसर बहुत फैल गया है कि वो सोचती थी नहीं मुझे जीना है जब तक बेटा बड़ा नहीं हो जाए मुझे जीना है ऐसे 6 मास तो क्या 6 साल, 10 साल, 25 साल बीच गए तब तक बेटे ने MBA कर लिया और जब उसे अच्छी जॉब मिल गई तीसरे ही दिन उसकी मृत्ती हो गई तो this is emotion कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं अंदर में वो feelings है तो cancer से भी विपरीत परिस्थिती आ जाने दो आप उसका सामना जरूर कर सकते हो एक व्यक्ति Socrates के पास गया कहा कि साब वो आपका मित्र है न उसके बारे में मेरे पास बहुत अच्छे news है आपको सुना हूँ Socrates ने का जरा रूको हम triple filter test करते हैं कहता है क्या हाँ इसमें तीन filter है कौन से है तीन filter पहला है कि क्या आपकी बात सत्य है कहता है नहीं ये तो किसी ने मुझे सुना ही है पता नहीं सत्य है तो कहा देखो एक filter से तो तुम fail हो गए अभी दुसरे filter से भी पास हो तो भले सुनाना दुसरा filter कि क्या वह बात अच्छी है कहता है नहीं साबय तो बहुत पूरी बात है तो कहा दुसरे filter से भी तुमारी बात fail हो गए चलो तिसरे filter से भी pass हो तो भी जरूर सुनाना तिसरा filter क्या है कि क्या वो useful है कि तहां नहीं साविया तो बेकार की बात है तो का तिसरे filter से भी fail हो गया अभी नहीं सुनाओ मुझे तो ऐसे जब भी कोई आपको उल्टी सिधी बात सुनाने आता है तो emotionally intelligent बनना आए तो ये तीन filter से पहले pass होना तीन में से कोई भी एक filter से अगर pass हो जाए तो भी आप जरूर सुनाना और emotional intelligence का अर्थ है कि बुद्धी ऐसी रखो कि आपकी जो intelligence है उस पर कहीं बादल न चाजाए ये तो intelligence पर बादल चाजा जाते और बहुत बड़ा नुक्षान होता है आप देखिए महाभारत क्यों हुआ कटू वचन के कारण कहा अंधे की अउलाद अंधे अगर ये कटू वचन नहीं किया होता तो साइट महाभारत नहीं होता इसे रामायन क्यों हुआ इर्शा की कारण मंत्रा ने कई-कई में इर्शा का बीज बो दिया चलो इर्शा भी हुई पर तु सीता को इतना दुख क्यों सहन करना पड़ा क्योंकि सोने की हिरन के लोब में फसी अगर सोने की हिरन का लोब नहीं होता हो तो सबकु त्याग दिया था जंगल में रहते थे कि फिर भी लोब के कारण समश्या ही चलो लोब भी हुआ तो कोई बात नहीं है परंतु उसके बाद परखने की शकती नहीं थी कि यह ब्रामन नहीं है रावन है अगर परखने की भी शक्ति होती तो समश्या नहीं होती, चलो परखने के भी शक्ति नहीं थी तो कोई बात नहीं, परंतु क्या हुआ लक्ष्मन रेखा का उलंगन, अगर लक्ष्मन रेखा में रही होती तो भी रावन उठा के नहीं ले जाती, तो इसलिए यह सच मुछ बाते हैं जो जीवन में अपनाओ, ताकि बादल न अच्छ जाए हमारी बुद्धी के सामने और आप इमोशनली इंटेलिजन परण। अब और भी आठ बाते हम देखेंगे, इसके अलावा कि एक इमोशनली इंटेलिजन व्यक्ति में वो आठ कॉलिटीज होती है, वो कौनसी है आठ कॉलिटीज, स सबसे पहली बात है, सेल्फ कंट्रोल. और हम सब को जो जरूरत है, सबी कहते भी है, यहां आते हैं तो भी कहते हैं, क्रोध छोड़ने के लिए आए, क्रोध के बारे में सिखना है, की नहीं सिखना है, सिखना है तो आठ लोग स्टेज पर आईए, दो भाई और छे बहने, जल्दी जल्दी आओ, दो भाई भी आजाओ, देखो जल्दी आगे बहुत अच्छा है, अपने पाटनर बना लो, एक एक जोडी बना लो, येस येस, जल्दी जल्दी आई अच्छा है, दो दो पाटनर बना लो, दो भाई भी आगे, जादा होंगे तो भी कोई बास, बास, गोट बात निया दोड़ सबके हमें, या, या। पार्त्नर होगे दोड़ नूट ? एक कोई सिंगल है की सब डबल डबल है ? चलो, मेडाम एक अकले होगे, टेरो बले रूको आप ? तो दूदो पार्त्नर होगे, थो क्रोध के बारे में शिखना है न हाँ क्रोध करके दिखाओ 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 क्रोध करके हाँ हाँ यहां क्यों नहीं आता है हाँ हॉस्पिटल में तो क्रोध आता है न क्यों नहीं आता है यहां पर हाँ क्यों नहीं आता है यहां क्रोध यहां क्यों नहीं आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है कहीं लोग कहते हैं कि लोग देख रहे हैं, यह बात ने, लोग देखते हैं तो भी हम घुसा करते हैं, परन्त अभी क्रोध नहीं रहा है, क्योंकि कोई कारण नहीं है, कहते हैं कि क्रोध बिना कारण नहीं आता है, परन्त वह कारण अच्छा नहीं होता है, जो कारण से आपको क्रोध आ कोई चीज वो बहुत गुसे में अपने पार्टनर को दो, कोई चीज दो, क्रोध से दो, जोर से, ऐसे नहीं देखो, मैं देता हूँ, देखो, बहन को देता हूँ, लो, क्या हुआ, गिर गई, वहां तक पहुंची नहीं, तो ऐसे ही, जब आप भी क्रोध करते हैं, तो आपक जचे पढ़ते हैं, नहीं पढ़ते हैं, सच मुझे ध्यान देना आप, कि दो, 11 साल की लड़कियां आपस में चर्चा कर रहे थी, देखो, आपके बच्चे, आपके बारे में क्या बाते करते हैं, एक लड़की ने अपनी सहिली को कहा, कि चल हम कुछ शरारत करते हैं, ताक परंतु बहुत आनन्द आते हैं मुझे लगता है मैं मम्मी को कंट्रोल कर रही हूं तो ऐसे हम बच्चों को कंट्रोल करें उसके बदले बच्चे हमें कंट्रोल करने लगते हैं अब क्या करना चाहिए वास्ता में अपने आप में एक विशय है परंतु क्या करना चाहिए कहत आता है उनकी personality match stick जैसी होती है, match stick क्या है, match stick क्यों जल्दी जल जाती है, क्योंकि उसे सर है पर उन्तु ब्रेन नहीं है, ऐसे क्रोधी व्यक्ती भी क्यों जल्दी जल जाता है, क्योंकि उसे brain है पर उन्तु ब्रेन का उपियोग नहीं करता है, तो क्रोध पर वीजय प्राप् करना हो तो क्या करो ब्रेन का उप्योग करो और ब्रेन का उप्योग कैसे करेंगे उसके लिए थोड़ा सा समय चाहिए इसलिए थोड़ा समय ले लो कोई भी युक्ति करिए एक यहाँ पर गाइनेकॉलजिस्ट आये थे उन्होंने कहा कि मेरे पती में अजीब सी आदत है जब अब जब उनको गुस्सा आता है तो वह संस्कृत के स्लोक गुन गुनाने लगते और इसका बहुत अच्छा प्रभाव मेरे बच्चों पर भी पढ़ा है अब जब मेरे बच्चों को गुस्सा आता है तो वह फिल्म के गीत गाने लगते और उनका गुस्सा कम हो जाते तो क क्या करना चाहिए एक बहुत important बात बताता हूं कि क्रोध पर विजे प्राप्त करना है तो क्रोध से जो विपरीत है वह करो क्रोध से विपरीत क्या है हसना चल अच्छा और क्रोध से विपरीत क्या है क्रोध का विपरीत है प्यार वास्ता सभी खड़े होंगे फिर से फिर से अपने पाटनर बना लो आप यहाँ आओ भाई साब भाई यहाँ इदर आ जाईए सुनो सुनो भाई आदेखोए मेरे पार्टनर है आपके पहले वाले पार्टनर सेम टू सेम सेम पार्टनर याद है ना अच्छा अभी कोई चीज जो आपके पास हो वो बहुत प्यार से अपने पार्टनर को दो ठेव मैं देखे दिखाता हूं फिर आप देना भले आप कोई भी रिती से दे सकते लेकिन करेंगे मेरे पीछे कि नहीं करेंगे करेंगे सब सब हान ही बोलते ओके हाँ देखो मैं प्यार से देता हूं फिर आप देना दो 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 करो करो सभी करिये देखो सब नहीं करते पिछे नहीं कर रहे हैं, सब करो, करो, डर लगता है, नहीं कर रहे हो, करो, अच्छा, ओके, आप भी बैठ सकते, थैंक यू, आजी, बैठिया, आया, गिव देम बीग हैंग, देखो, सब स्टेच पर आये, अच्छा लगा ना, बहुत अच्छी बात है, देखो, मैंने कहा, इमोशनल इंटेलिजेंस बनना है, तो बच्चे बन जाओ, आपने देखा होगा, कि जब आपके बच्चे बहुत छोटे थे, और आप होस्पिटल से जब घर जाते थे, तो बच्चे भाग के आते हैं, आपक से जाओ, तो बच्चों को जरूर रोज गले लगाना, तो बच्चे जरूर इमोशनल इंटेलिजेंट बन जाएं, और अगर प्रोध पर विजय प्राप्त करना हो, तो और एक अच्छी बात करनी चाहिए, देखो, युक्ती से भी करना चाहिए, इसके अलावे भी यह, तो ब्लड प्रेशर भी जादा था, तो जिसके कारण भी ब्लड प्रेशर बढ़ता था, तो उसको जादा गुस्सा आता था, तो एक दिन हो तो सोशल वर्कर थे, सोशल वर्क करने चले गए, और रोज बारा बजे घर पहुंचते थे, उसके बदले एक बज गया, दो बज गय तो तीन बजे घर पहुंचे तब तक तो उसकी पतनी की शुगर भी कम हो गई थी, ब्लड प्रेशर भी बढ़ गया था, वो जैसे ही पहुंचे उससे क्या क्या सुना दिया, कितना गुस्सा किया, जो भी बाते होती हो, सारी उसको सुना दी, और उसने चावल बना के रखे थे, वो चावल भी थंडे हो गए थे, सोचा था बारा बजे आएंगे तो तीन बज गए, तो अब ये सारा घुसा जब उसने उतारा, तो पांच मिनिट के बाद उसको यहां, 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 नस्दीक में आके बैच पर तो नीचे बैचते थे थे ना खाने के लिए तो उसको बुलाया, फिर कहा और नजदी का, उसको और नजदी का, जैसे वो नजदी का आई, वो चावल की तपली उठा कि उसके सर पे रख दी, कहा चावल ठंडे है, तेरा सर गरम है, तो चावल भी गरम हो जाएंगे, तो उसका गुसा खतम हो गया, तो बले यह युक्ति हमेशा काम नहीं करेगी, कोई नहीं कोई ऐसी युक्ति करिये, कि जिससे भी क्रोध खतम हो, दूसरी बात है, emotional intelligence में हुआ है कि तो delay gratification, कि जो भी कुछ इच्छा हो, तुरंत नहीं करो, भी खाने का दिल हो, तुरंत नहीं खाओ, यह सोचो भूख लगी है या नहीं, हो सकता है कि उस समय आपको आवश्यक्ता नहीं है, और भी कोई बात है, वो तुरंत नहीं करो, यह सबसे बड़ा गुण है, इसलिए कहते हैं कि think before you act, कि कोई भी काम करने से पहले सोचो, वास्तव में इससे भी important बात है, कि सोचने से पहले भी सोचो, कुछ भी नहीं सोचो, think before you think, लोग कहते हैं कि सोचने का टाइम नहीं है, इतने व्यस्त हैं, हम कहां से सोचने का टाइम निकाले, परन्तु जो व्यक्ति सोचने के लिए समय नहीं निकालता है, उसको प्रायस्चित करने के लिए समय देना पड़ता, इसलिए प्रायस्चित न करना पड़े, तो जरूर सोचने से पहले भी अवश्य ही सोचो तिसरी बात है, तिसरा गुण है कि can do attitude ऐसी एकर attitude हो, तो आप निराशा को आशा में परिवर्तन कर सकते हो और attitude बहुत महत्व पूर्ण है वास्ताव में एक बार एक सिक्षक थे, वो अपने विद्यार्थियों को यह समझाना चाहते थे कि शराब बहुती बुरी चीज है, शराब नहीं पिनी चाहिए उन्होंने सोचा कि एक प्रयोग करके दिखाओं, तो बच्चे समझ जाएंगे कि शराब कितनी बुरी चीज है वो दो ग्लास लेके आए, एक में पानी भरा था, एक में शराब भरी थे और जो पेट में कीडे पढ़ते हैं, वो पेट के कीडे भी ले आए एक कीडा उन्होंने पानी में रखा, तो कीडा तैरने लगा दूसरा कीडा है, वो शराब में रखा, तो कीडे की मृत्ती हो गए फिर बच्चों को पूछा कि बच्चे, इससे क्या सिखने को मिलता है तो एक बच्चा अपनी खुर्सी से कूच पड़ा, का सार, सार, इससे यह सिद्ध होता है उसने का सार, अगर पानी पिएंगे तो पेट के कीडे नहीं मरेंगे शराब पिएंगे तो कीडे मर जाएंगे हाँ, सच्चा आर्थ समझना कि उसे जो चाहिए था वही दिखाई दिया तो एटीटीड बहुत इंपोर्टन है अगर आपकी एटीटीड होगी कि मैं कर सकता हूँ तो आप मेंसे प्रत्यक बहन्क में यहाँ कैपेसिटी है कि आप मधर टेरेंस या फ्लोरेंस नाइट एंगल बन सकते हैं परमात्मा में आपको वह शक्ती दी है परन्तु हमें वह रियलाइस करने की आवश्चक्ता है खिडकी की सलाखों से देख रहा था नीचे कीचड तो आस्मान में चांद देखा किसी ने कीचड में भी कमल तो चांद में भी दाग देखा तो आपके उपर है कि आप क्या देखते हो कीचड में भी कमल दिखाई दे सकता है और यह है can do attitude चौथी बात है self-discipline emotionally intelligent व्यक्ती के पास self-discipline होती है और self-discipline से ही कुछ भी करने की क्षमता आती 1982 में आर्मेनिया में बहुत बड़ा भुकंप हुआ कि जिसमें 4,000 लोगों की मृत्ती हो गए एक पिता को जब यह समाचार मिला तब उसका बच्चा स्कूल में था और स्कूल का मकान भी कोलैप्स हो गया था तो वह तुरंट ही वहां जाकर कि उस मलबे को उठाने लगे लोगों ने का नई नई सब बच्चे मर गए हैं आप फालतु महिनत कर रहे हैं तो वह एक ही बात करने क्या तुम मुझे मदद कर सकते हो लोग किते हैं यह पादल हो गया लेकिन तो भी यह करता रहा कुछ लोगों ने आके उसको मदद की, दुसरे सारे तमाशा देख रहे थे कि यह पादल हो गया वो करता रहा, करता रहा और आखरीन 38 गंटे के बाद अवाज आई डेडी मैं यहाँ हूं और वो बच्चा जिन्दा निकला तो यह है इंथूजियाजम जो वास्तों में सेल्फ डिसीप्लीन से हमारे नाती है तो कभी भी सेल्फ डिसीप्लीन को हम खतम ना करें पाच्वी बात है कि Emotionally Intelligent person is also highly motivated और motivation आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि spirituality के लिए कैसे आए आप यहाँ पर आए हैं वो तो आपको अच्छा लग रहा है परन्तु जीवन में सच्मुछ अच्छात्मिक्ता को अपना ले उसके लिए motivation कहां से आए एक बार कभीर जी आटा पीस रहे थे उन दिनों में चक्छी चला के आटा पीस थे थे न तो आटा पीस रहे थे तो आटा पीस थे पीस थे रोने लगे वो रोते रोते उन्होंने एक दोहा लिखा क्या लिखा चलती चाखी देखकर दिया कभीरा रोई दो पाटन के बीच में साबूत बचा न कोई! जब चक्की चलती है तो उसके बीच में कोई भी दाना साबूत नहीं बचता है ऐसे जीवन संसार रुपी चक्की में भी हम सब पिसे जाते हैं, पिसे जाते हैं न, कोई दाना बचता नहीं है, उसी संबे बाजु में उनका बेटा कमाल भी बैठा था, वो भी देख रहा था, वो भी देखते देखते, उटके नाचने लगा, और नाचते नाचते उसने भी एक दोहा लिखा, क्या लिखा, ध्यान से सुनन कमाल ने लिखा चलती चाकी देखकर दिया कमाल ठठी आई जो कील से लगा रहे उसे काल कभी न खाई क्या देखा उसने कि जो दाना कील के साथ लगा रहा था वो पिसा नहीं जाता तो ऐसे ही परमातमा भी इस संसार रुपी चक्की की कील है उसको अगर आप लगे रहेंगे तो पिसे नहीं जाएंगे तो सबको करना है ना और एक बाद बता से अथा आप हा नहीं कहरे तो अभी तक motivation नहीं आया ना और एक बाद बताता हूं अभी कि जिससे आपका और अच्छा motivation आएगा, थोड़ा time लेता हूँ आपका, एक राजा की चार राणिया थी, जो पहली राणी थी, जिसको राजा जहां भी जाता था, हमेशा साथ में ले जाता था, जहां भी जाए राजा उस राणी को हमेशा साथ में ले जाता था, दूसरी राणी थी यो बहुत सुन्दर सब में वो जादा सुन्दर थी, उसको हमेशा नहीं ले जाता था, परंतु कोई दूसरे राज्य में जाए, तो देखो मेरी राणी कितनी सुन्दर है, वो दिखाने के लिए दूसरे राज्य में उसको ले जाता था, तिसरी राणी थी उसके पास कभी कभी जाता था, कभी कोई समश्य आये कोई तकलीफ हो तो तीसरी राणी के पास जाता था जो चौथी राणी थी वो राजा का सारा राज कारोबार संभालती थी परन्तु राजा उसके पास कभी नहीं जाता था सारा राज्य का कारोबार वो चौथी राणी ही संभालती थी फिर जब राजा की मृत्यू नजदीक आई, तो राजा ने सोचा कि भी ये चार में से कुछ राणिया तो मेरे साथ चलेगी, तो राजा ने पहली राणिय को बुलाया, और पूछा कि क्या तुम मेरे साथ चलोगी, तो कहा कि सपना में भी नहीं सोचना, मैं आपके साथ नही फिर सोचे चलो सुन्दर राणी है वो तो मेरे साथ चलेगी उसको कहा तुम मेरे साथ चलेगी तो कि ना बाबा नाम है आपके साथ नहीं चलने वाली हूँ मैंने तो पहले से निश्चे कर लिया है कि आपकी मृत्ति होगी तो दुसरे राजा के साथ शादी करनी है तिस्री राणी को बुलाया, तो तिस्री ने कहा कि थोड़ी देर तक तो मैं आ सकती हूँ, परन्तु हमेशा तुम्हारे साथ नहीं आ सकती, भूती निराश हो कि राजा जिसके पास कभी नहीं जाता था, और चौथी राणी के पास गया, और उसको भी यही प्रश्न पूछा तो चौथी राणी के हाँ, बिल्कूल मैं तो तयार हूँ, पहले से यह निर्णय किया है, कि जब तक आप जिन्दा है, राज कारोबार संभालना है, जब आपकी मृत्ति हो आपके साथ ही चलना है, तो वास्तव में यह कोई राजा की कहानी नहीं है, यह हम सब की कहानी है, हम सब की चार राणिया है, कोंसी कोंसी पता है, पहली राणी है हमारा शरीर, शरीर हमेशा साथ आप ले जाते हो, जहां भी जाते हो, परन्तु शरीर मृत्तियू के समय एक सेकेंड भी साथ नहीं चलता है, दुसरी राणी है आपके धन संपत्ति, आपकी मृत्तियू होती ह तो क्या होता है धन संपत्ति दुसरे के साथ शादी कर लेती है आपकी नहीं रहती है तिसरी राणी है आपके मित्र संबंधी कि जो स्मशान तक तो आते हैं पर तो स्मशान से आगे नहीं आते हैं और चौथी राणी कौन सी नहीं आत्मा की ये चार राणी आत्मा की चौथी राणी है आत्मा के संस्कार, आज शिलूबेन ने कहा होगा कि आत्मा में मन, बुद्धी और संस्कार है, तो संस्कार ही साथ चलते हैं, संस्कार ही आपका राज कारोबार संभाल रहे हैं, आज आप लोग यहां क्यों आए, हमने तो 10,000 लोगों को नीमंत्रन दिया था, परु कुछ अच्छा सिखने को मिलेगा, तो इसलिए संस्कार ही हमारे साथ चलते हैं, तो संस्कार को अच्छा बनाने के लिए कुछ करना चाहिए कि नहीं, हाँ या ना, तो जरूर रोज थोड़ा टाइम दो सिर्फ, मैं कहूंगा 15 मिनट सिर्फ दो, रोज, कि संस्कारों को हमे अच्छा करना, यहां से जो विधी सिखे जाते हैं, सेंटर पे सिर्फ 15 मिनट जाना ज्यादा टाइम नहीं है तो, और थोड़ा चिंतन करना, इन बातों को सुनना, ताकि आपके संस्कार है वो अच्छे हो, और छठी बात है कि जो emotionally intelligent वेक्ती है, वो excellent बनना चाहता है, वो ह और बात में excellent बनना चाहता है, उसका सबसे अच्छा उदारण है आपका शान्ती बन, यहां सब जगा पर सफाई क्यों दिखाई दे रही है, क्योंकि जाडू मारने वाला व्यक्ती भी सोचता है कि मुझे अच्छे ते अच्छा काम करना है, प्रोफेसर स्वामी नाथन, उ तुन्होंने बहन को पूछा कि बहन जी इसकी फीस क्या होती है, बहन ने का नहीं यह तो free है, तुन्होंने का नहीं आप मुझे बुद्दू बनाते हैं, कोई conference free नहीं होती है, तुन बहन ने का नहीं सच्मुचे conference free है, तो वो यहां आए, और शान्ती से बैठके देखते आप मेंसे भी कहीं लोग वहां बैठके देखते होगे, कि यह लोग क्या सुनाते हैं, क्या करते हैं, तो वह देखते थे, कि यह लोग क्या सुना रहें, कैसे कैसे ग्यान दे रहें, और जब यह तीन दिन की conference पूरी हुई, तो जो बहन उनको लेके आई थी, उनके पास गई, और उनके हाथ में एक packet दिया, तो बहन ने कुछा कि बहन जी यह क्या है, तो बहन ने कहा कि आपके रास्ते का खाना है, आप बंबई पहुचेंगे बारा घंटे लगेंगे, आप हमारे महमान है, तो जब तक आप बंबई पहुचो, यह हमारी जिम्मेवारी है, तो यह सेंटर पर जाते थे, कि स्वामी भाई आपको होटल में नहीं खाना चाहिए, तो कहते थे कि बेंजी यह पॉसिबल नहीं है, आप तो सेंटर पर रहते हैं, हम लोग तो बाहर रहते हैं, कोई प्रेक्टिकल बात करो, परन्तु जब यह बात हुई, तो वह सारा समय, बारा गंटा यहां से बंबई पहुचे, तब तक सोचने लगे, कि यह लोग मेरा कितना ख्याल रख रहें, और उनों ने सोचा, कि कुछ भी हो जाए, बले भुखा रहना पड़े, सहन करना पड़े, मर जाओंगा, मिट जाओंगा, लेकिन बाबा की स्रीमत का जरूर पालन करूं तो एक्सलेंट, जो भी काम करना है, वो अच्छे ते अच्छा करना है, ऐसा नहीं कि अधूरा किया, जब मंदिर में जाते है भगवान मुझे ये कर देना, वो क्या स्वार्थ की बात है, परंतु 15 मिनिट भी परमात्मा को याद करो, ऐसे करो, कि सबसे अच्छे ते अच् ब्रह्मा बाबा भी कहते थे, कि हम ग्रहस्ते में रहे करके भी, जो सन्यासी है, उनसे भी अच्छा जीवन व्यतीत कर सकते हैं, नेक्स्ट बात है, कि उनका कैरेक्टर भी अच्छा होता है, और कैरेक्टर क्या है, कि जब कोई देख नहीं रहा है, तब जो आप करते हैं, तो हमेशा ये लक्षा रखो कि मुझे कैरेक्टर अच्छा रखना है और कैरेक्टर अच्छा रखना हो तो क्या करना पड़ेगा पता है कि यह क्या है human being हम कहते हैं न कि human और being human वो humus से बना है जिसका आर्थ है humus मतलब कि मिट्टी तो मिट्टी और उसमें चेतना आत्मा human being तो आप सोचो कि आपको soil conscious बनना है या soul conscious बनना है Soul conscious बनना है Soul conscious बनना है Soul conscious बनना है तो soul conscious बनेंगे तो automatic जो आपका कैरेक्टर है वो अच्छा होता जाएगा आप यहाएंगे एक भाई आओ, आईए आईए, जो नहीं आए, कोई नए भाई आजाएए, आप आए थे पहले, आईए आईए, जल्दी आईए, और एक छोटी सी गेम करेंगे, भले आपने सिखा है, लेकिन फिर भी इस गेम से आपको याद रह जाएगा, क्या नाम है, रा रामेश्वर, राम का भी इश्वर, है ना, अच्छा, रामेश्वर भाई, मैं इनको कुछ प्रश्ण पूछूंगा, फिर आप पूछना, पहले मैं पूछता हूँ, ठीक है, रामेश्वर भाई, आपके पास क्या है, मुझे क्या देंगे, कुछ दो आपके पास से, अरे किसका पर्स है, किसका पर्स है, रामेश्वर भाई का है, यह पर्स रामेश्वर भाई का है, परंदो क्या पर्स आप है, यह पर्स रामेश्वर भाई नहीं है, ठीक है न, रामेश्वर भाई, और कुछ देंगे, पहला प्रश्ण क्या है, यह क्या है, दुसरा प्रश्ण किसका है, रामेश्वर का है, तिरिसरा प्रश्न, क्या, क्या, रुमाल रामेश्वर है, नहीं है, अच्छा, पहला प्रश्न, किसका हाथ है, किसका हाथ है, रामेश्वर का है, दूसरा प्रश्न, पुछो, पुछो, क्या हाथ रामेश्वर है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, न तो आगे मैंने ज्यादा टाइम लेता हूं भी रामेश्वर भाई हाथ नहीं है परंतु यह रामेश्वर का हाथ है ठीक है ना तो रामेश्वर हाथ नहीं है आख नहीं है पैर नहीं है नाक नहीं है तो कौन है हाँ कौन है अच्छा हाँ आपको सिखाया गया है और एक सिंपल बात बताता हूं उससे आप मान जाएंगे कि ऐसा किसी को नहीं होना चाहिए परन्तु किसका serious accident हो जाए और तुरंत operation की जरुवत पड़े तो आप क्या कहेंगे patient को ओटी में ले आओ परन्तु operation करते करते patient की death हो जाए तो आप क्या कहेंगे dead body को बार तो अंदर गया तो patient आप बार गया तो body हो गया क्या चला गया पक्का कि मैं एक जोती स्वरूप आत्मा हूं शांती से भरपूर आत्मा हूं अच्छा है सब मैं वापस दे रहा हूं आप सब साक्षी है ओके थैंक यू आप जिविम बीग हैंड और अभी लास्ट बात है कि emotionally intelligent person का judgment भी perfect होता है और यह judgment power जीसे सीता जज नहीं कर पाई कि रावन है तो ऐसे ही हमारे को भी यह judgment power लानी है और judgment power करें कब आएगी कि सच्मूच जब आप कम सोचेंगे आप कहेंगे हम थोड़ी सोचते हैं पर उन्तों सच्मूच आप कम सोच सकते हैं कैसे कि उदारण के रूप में आप अपनी hospital के बाहर आके खड़े होते हैं और आपके सामने से दो कार गुजरती हैं वो दोनों कार के मालिक को भी आप जानते हैं पहले आपके सामने से 15 साल पुरानी fiat गाड़ी गुजरती है तो आप देखके सोचते हैं क्या बेकार डॉक्टर है अपनी गाड़ी भी नहीं बदल सकता है कुछ कमाता नहीं होगा तो पहला विचार आया कि यह पुरानी गाड़ी है तो उसके बाद दूसरे पांच विचार भी आएंगे तुरंत एक मिनिट के बाद आपके सामने से ब्रांड न्यू सीटी होंडा गाड़ी गुजरती है तो फिर से आप सोचते हैं अरे बहुत पैसा वाला हो गया है जरूर रिश्वत लेता होगा नहीं तो इतना पैसा कहां से कमाया तो जो ये पहला विचार आया कि भी बहुत फस्ट क्लास गाड़ी है दूसरे दस विचार भी आएंगे पर उसके बदले वहाँ पर कैमेरा रख दो तो कैमेरा क्या करेगा हाँ फोटो लेगा सोचेगा नहीं तो ऐसे ही सारे दीन में जब जब भी संभव हो अगर आपकी आखे कैमेरा का काम करेगा देखो परन्तु सोचो नहीं और कहीं बार हम सोचते नहीं हमेशा नहीं सोचते इसे जादा अगर आपकी आखे camera का काम करेंगे तो आपके विचार कम होंगे और जितने विचार कम होंगे आपका जो judgment है वो judgment भी अच्छा होता जाएगा और इन सभी बातों को करने के लिए और एक जो चीज जरूरी है कि आपको ध्यान की विधी भी हम सिखाई रहे हैं पर अब एक सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूँ कि जिसके द्वारा भी आप अच्छी तरह से रिलाक्स हो पाएंगे और जितने रिलाक्स होंगे आपका जज्जमेंट अच्छा होगा और भी जो बाते हैं वो भी जीवन में आएंगे उसके लिए मिस्टर शर्मा ना कि वो मुझे मदद करेंगे पहले से मैंने उन्हें समझाया है कि यह एक रिलाक्सेशन की और विधी है ध्यान वह सबसे अच्छी विधी है श्रीलु बेन जो आपको सिखा रहे हैं वह सबसे अच्छी विधी है परन्तु जब तक आपका ध्यान लगने लगे आप और कोई भी सरल विधी भी रिलाक्सेशन की कर सकते हैं कि जिससे शरीर रिलाक्स हो इस विधी में आठ स्टेप्स है और हम क्या करते हैं कि भी आपको शरीर के अंगों को रिलाक्स करना है तो ऐसे ही रिलाक्स नहीं होते हैं परन्तु पहले जेकॉपसन ने ये विचार किया कि उसे कॉंट्रेक करो कॉंट्रेक करके फिर रिलाक्स करेंगे तो आपको दिशा मिलती है कि भी relaxation की क्या दिशा है क्योंकि contract किया फिर relax करेंगे तो एक second वो पता चलेगा कि अभी वो relax हो रहे है और फिर करीब एक minute तक उसे relax करो और उस दवरान मन से यह सुचना भी दो कि यह मेरे अंग relax हो रहे है यह word भी बहले repeat करो कि relax या let go तो अब आपको वो 8 step हम बताते हैं बह आप सिर्फ देख लिजी अभी कर नहीं पाएंगे पर फिर संभव हो तो आप जरूर करना ऐसा हम भी चाहते हैं कि इस प्रकार के हमारे सभी center ओपर भी जिनको interest है वो ऐसी कुछ relaxation की विधी सीख सके आपको interest हो तो center पर भी contact करना हम ऐसे centers भी start करने वाले हैं लेट जाएंग तो जो सबसे पहला step है कि जिसमें पैर की मैं आपको describe भी कर रहा हूँ ताकि easy होगा कि पैर की उंगलियों को आगे की और मोडते हैं सारे पैर के पंजे को भी आगे की और मोडते हैं तो पैरों के नीचे के हिस्से में और calf muscles में आपको contraction feel होगा वो 5 second contract feel करो फिर उसे relax कर दो और एक minute तक relax रखो वो feeling को कायम रखिए कि रिलाक्स हो रहे हैं रिपीट करो जैसे बताया second step है पैर की उंगलियों को शरीर की और मोडते हैं सारे पैर के पंजे को भी शरीर की और मोडते हैं तो पंजे के front में और front of legs में भी आपको contraction feel होगा वो भी 5 second करके फिर उसे अच्छी तरह से relax कर दे रिलाक्स सेम प्रोसीजर है मैं जल्दी जल्दी बताता हूं आपको third step है सारे पैर को उठाते हैं उठाते हैं तो thighs के आपके जो muscles है वो contract होंगे सेम प्रोसीजर को repeat करो relax और एक-एक step दो-दो बार करना है ताकि वो हिस्सा अच्छी तरह से relax हो जाए fourth है बतक्स को lift करते हो and you are lifting your back as well back और बतक्स को दोनों को आप lift करते हैं और वहाँ पर contraction feel करते हैं then relax let go next में हाथ की मुठ्थी को दबाते हैं try biceps को भी contract करते हैं गले को भी contract करते हैं front of neck chin को chest पे touch करके गले को भी contract करते हैं and then let go relax हाँ देख रहे हैं सब हाँ बहुत अच्छा है देखा पांसो हजार रुपया face लेकर के technique सिखा ही जाती है मैं आपको free में बता रहा हूं next है हाथ को ऐसे मोड़िये गले को भी पिछे की और ले जाते हैं ताकि गले के पिछे की हिस्से में भी contraction फिलो अभी भी आप कर सकते हैं जो करना हो और धेन रिलाक्स और अभी इसी step में अभी हमने नहीं लेकिन ये इसके साथ साथ eyebrows को भी lift करते हैं ताकि eyebrows भी contract हो and then relax और लास्ट है दाथ को दबाते हैं आखों को squeeze करते हैं आप सब करो देखो अभी भी आपको अच्छा लगेगा इससे and then let go करिए करिए जो depression के भी patient है उनको भी बहुत अच्छा लगता है इसे contract करके जब वो relax करते हैं ऐसे फिर से बता हूँ दाथ को दबाईए आखों को squeeze करिए गाल को भी बीच में दबाईए इसे then let go relaxation most important है उस हिस्से को भी अच्छी तरह से relax कर दीजिए okay thank you give him big hand ते को इतना सीखिया बैठे तो मैंने आपको सार के रूप में emotional intelligent कैसे बनना चाहिए उसके कहीं background बताया और साथ साथ में यह जो art qualities है वो का art qualities भी मैंने आपको बताई thank you very much जिन्नों ने यह powerpoint presentation बनाया है उनको भी हम विशेश धन्यवाद देंगे हमारे रवी भाई है hospital में रवी भाई ने यह powerpoint presentation बनाया है और अब मैं आपसे छुट्टी ले रहा हूँ क्योंकि मुझे रुकना चाहिए था वास्ताव में परन्तु जरूरी काम है बोरियोली में एक बहुत बड़ा कि रात होगी अकेले हो तुम अकेले है हम फिर कहीं ने कहीं मुलाकात होगी ओम श्राण कर दो